क्या है कि तुला पुरुष दानम या प्रकृति नरोत्तमम दिवि दिव्यांबर धृष्टम च या महीपते। जिन लोगों ने अपना तुलादान किया है, मृत्यु के तत्पश्चात भी धरती पर आके जन्म लेता है तो बहुत बड़ा जमींदार बनकर के पैदा होता है। तुलादान करने से रोगों की निवृत्ति हो जाती है। यदि किसी को रोग है, दिक्कत, दवाई नहीं लग रही, चाहे वो स्त्री हो चाहे पुरुष, उसका तुलादान करा दीजिए। सात अनाजों से करा दीजिएगा, <clears throat> घी से करा दें, तेल से करा दें। तेल का तुलादान करने से रोग निवृत्ति होती है। घृत का दान कराने से, तुलादान कराने से कर्जे से मुक्ति मिलती है। सप्त धानों से तुलादान कराने पर आयु बढ़ती है। यदि ये किसी की कुंडली में लिखा है, जन्मपत्री में ये वर्णन है कि इसकी जिंदगी को खतरा है, अल्पायु है, मेरे निवेदन पर वो चाहे बेटा हो चाहे बेटी, उनका तुलादान करा दे। यहां भी वर्णन है कि तुला पुरुष दानम या प्रकृति नरोत्तम आयुष्य दिव्यांबरक्षरम सच महीपति। आयुष कहते हैं उम्र को, उनकी उम्र बढ़ती है। सप्त धानों से तुलादान करने पर उम्र बढ़ेगी, आयु बढ़ेगी। यहाँ तुलसी वन आश्रम में ये होता रहता है। गोपाष्टमी को तो बहुत बड़ा कार्यक्रम होता है। भगवान श्री कृष्ण का तुलादान हुआ, महादेव का तुलादान हुआ, देवराज इंद्र का तुलादान हुआ, देवर्षि नारद जी का तुलादान हुआ, विधाता ब्रह्मा जी का तुलादान मां सावित्री ने कराया था, कृष्ण का तुलादान माता सत्यभामा ने कराया। तो इसका मतलब जितनी भी माताएं मुझे सुन रही हैं, आप अपने पति और पुत्र का तुलादान जहां भी कहीं मन हो वहां तहां कराना। जो बातें आपको पता नहीं है वो बातें मैं यहां से आपको बता रहा हूं। तो तुला पुरुष दानम च प्रकृति नरोत्तमम दिव्य दिव्याम्र दृष्टम च महीपते। जननी जठरे भूय तस्य जन्म न विद्यते ददाति अस्तु वै कन्या सलंकारा नरोत्तम। और सुन लो, बड़ी अद्भुत बात कही गई। बेटी को वस्त्र पहना करके जो कन्यादान करते हैं, बेटी का जिस समय कन्यादान हो रहा है, आपको न पता हो, पता होगा, तो उस समय उसको ससुराल के वस्त्र नहीं, अपने वस्त्र पहनाइए।
कन्यादान के समय पर लिखा या लिखा है ददाति यस्तु वही कन्या सा अलंकारम नरोत्तमा, अपना आभूषण उसे पहना के, अपने आभूषण कोई भी कुंडल हो और भी जो भी आभूषण होते हैं, अपने वस्त्र और अपने अलंकार बेटी को पहना करके जो माता पिता कन्या का कन्यादान करते हैं, जननी जठरे भूय तस् जन्मन विद्यते। मृत्यु के तत्पश्चात यदि वो किसी माँ के गर्भ में आते हैं तो पाँव में कांटा लगे इतना भी कष्ट नहीं होता जन्म लेने पर और मरने पर। कन्यादान की इतनी बड़ी महिमा है। दान धरती पर बहुत है, लेकिन कन्यादान अपने आप में बहुत बड़ा और बड़ा विशेष दान है।